आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे स्वस्थ होंगे तंद्रूस्थ होंगे तो आज हम पड़ेंगे ए नीव राइम गुड़ मैनर्स गुड़ मैनर्स मतलब अच्छी आदते या तो आप बोल सकते हो अच्छे संस्कार जो हम सब में होने चीए तो जैसे कि आप इस फिच्छर में देख पारेंगे ऐ लिटल वोई एंड लिटल गर किस तरह से अपने पेरेंट से इन्टरैक्ट करतेS आपको नजराराएग्ग इस फिच्छर में तो हम जानेंगे कि क्या का है ग्रूप मैनेस के बारे में और इनके इंटरेक्शन के बारे में इसी राइम की तुरू तो बने रहीगा मेरी वीडियो में मैं आपको रिडिंग के साथ साथ एक्स्प्लेइन भी करूँगा और जब मैं रीड करूँ ट्राइ किजी आप भी अब आपको एक्स्प्लेइन करता हूँ धान दीजेगा गुड मैनर्स मतलब अच्छे अदते मैनर्स आर सच लोग लिटिंग तो अच्छे आदते हमें होने में बहुती एक प्यारी सी चीज होती है इस रियली फ़न टू से और अगर ही होती हमें तो कुछ बाते बहुती एक फ़न होता है हमें बोलने में सॉरी प्लीज एंड थैंक्यू इन सचे नाइस वे तो यह त्री लिटिल वर्ड्स सॉरी प्लीज एंड थैंक्यू यह ऐसे वर्ड्स से के इतने अच्छे लगते हमें बोलने में ओके थैंक्यू सो मच ममी तो देखिए यहां थड्ड इमैज में आप देख पा रहेंगे यहां पर ममी अपने संच को एक जिफ्ट देते वह आपको नजर आ रहे तो इन रिटन प्लीज दे अगर हमें कोई गिफ्ट दे रहा हो या कोई एप्रिशेट कर रहा हूं तो हमने इन रिटर उन्हें थैंक्यू बोलना अच्छी है ओके बच्चों कि डाड़ी प्लिस सिंग इट लाउड तो देखिए यहां पे डाड़ी ओके औने डॉटर तो यह डॉटर अपने डाड़ी से बोल रही है कि आप जो गाना करें तो थोड़ा से लाउड में गाई तो यहां प करना है तो हम प्लिस कहके बोल सकते हैं इसार लिटिल माजिक वर्ड्स दाट में पारेंट्स प्राउड तो इसार थी लिटिल माजिक वर्ड्स थैंक्यू प्लीज एंड सॉरी तो जैसे कि आप फर्स्ट इमेज में देख पा रहेंगे यहां पे लिटिल गल अपने मम्मी से माफी मांगते आपको नजर आ लिए तो सायद से इन्होंने कुछ गल्टी कर दी है तो इसलिए वह माफी मांग रहें तो हमने भी अगर कभी गल्टी कर देते तो हमने हमारे पैरेंट्स से सौरी बोलके माफी मांग लेनी चाहिए और हमारे पैरेंट्स हमें माफ की कर देते ओक्वे बच्चो तो आशा करता हूं आपको प्राइम समझ में आएगी आप भी रीड कीजिए लर्ण कीजिए प्रैक्टिस कीजिए तो अगर आपको मेरे कंटेंट्स पसंद आते हैं तो जरू से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए तो आज के लिए इतना ही तो मैं मिलता हूँ आपको अगली दिन के नेक्स्ट वीडियो में तब तलक के लिए धन्यवाद बाबाए बच्चो